ओम शांति। सुनते हैं सेवनटीन्थ दिसंबर 84 के अव्यक्त बाप दादा के मधुर महावाक्य। Aaj ki Avyakt Murli में बाबा ने संगम युग की नौ विशेषताएं बताई। बड़ा सुंदर बाबा ने नाम दिया। <laughs> तो संगम युग की कौन सी नौ विशेषताएं हैं? पहला प्रश्न ये बनता है। दूसरा प्रश्न, व्यर्थ एवं समर्थ संकल्प की उपलब्धि में क्या अंतर है? तीसरा, समर्थ संकल्पों के खजाने का स्रोत कौन सा है? और लास्ट, मुरली धारणा की तीन स्टेजेस कौन सी हैं? तो बाबा ने आज बहुत ही सुंदर रहस्य, मतलब सारी मुरली व्यर्थ से अपने को बचाने की और समर्थ में टिकाने की। बाबा कहते हैं ऐसे बिजनेसमैन बन जाओ, हर वक्त समर्थ में, बुद्धि समर्थ में लगी रहे। हम्म, और बाबा ने कहा जिसने वेस्ट खत्म कर दिया वो तो फिर बेस्ट बन गया। तो व्यर्थ की समाप्ति, सारा दिन में जरा भी व्यर्थ संकल्प ना चले, उसके लिए प्यारे बाबा ने कितना सुंदर हम बच्चों को तरीका बताया कि बच्चे मुरली से तुम्हें कितने समर्थ संकल्पों का खजाना मिलता है। और रोज़ाना बच्चे इस मुरली की मुख्य मुख्य पॉइंट को बुद्धि में रख के उसका मनन करते रहो। बाबा ने कहा मनन नहीं करते हैं इसलिए बुद्धि को मार्जिन मिल जाता है व्यर्थ की तरफ जाने का। एक भावना होनी चाहिए, मुझे भगवान ने एनर्जी दी, मुझे भगवान ने टाइम दिया, मुझे भगवान ने सब कुछ दिया, खजाने दिए, but I have not to waste at all cost. मुझे वेस्ट करना ही नहीं, व्यर्थ जरा नहीं करना। अपने हर घंटे का प्रोग्राम बना के रखना चाहिए ताकि मैं निरंतर बिजी रखूं। आज बाबा ने भी यही कहा, बिजनेसमैन बनना नहीं आता क्या? बिजनेसमैन बनो, सदा अपने आप को समर्थ में बिजी रखना। और समर्थ में बाबा ने बिजी करने के लिए एक तरफ मुरली, एक तरफ प्यारे बाबा की अलौकिक सेवा, एक तरफ बाबा ने ज्ञान रतन बांटना, एक तरफ बाबा ने मनसा सेवा, एक तरफ बाबा ने योग। बच्चे लगाओ और बुद्धि को पूरी बिजी रखो। कितने कार्य दिए, किसी न किसी कार्य में हम अपने आप को यज्ञ सेवा, बड़ी रूहानी प्यार से बाबा की सेवा करना, there are so many ways जिससे हम हर वक्त अपनी बुद्धि को समर्थ में बिजी रख सकते हैं। तो आओ सुनते हैं अब प्यारे बाबा की मुरली विस्तार से। Avyakt Murli 17 दिसंबर 84। मुरली का टाइटल है व्यर्थ को समाप्त करने का साधन, समर्थ संकल्पों का खजाना, ज्ञान मुरली।
आज बाप दादा संगम युगी अलौकिक रूहानी महफिल में मिलन मनाने आए हैं। यह रूहानी महफिल, रूहानी मिलन सारे कल्प में अभी ही कर सकते हो। आत्माओं से परमात्मा का मिलना, यह श्रेष्ठ मिलन सतयुगी श्रेष्ठ सृष्टि में भी नहीं होगा। इसलिए इस युग को महान युग, महामिलन का युग, सर्व प्राप्तियों का युग, असंभव से संभव होने का युग, सहज और श्रेष्ठ अनुभूतियों का युग, विशेष परिवर्तन का युग, विश्व कल्याण का युग, सहज वरदानों का युग कहा जाता है। बाबा ने नौ विशेषताएं बताई हैं। महान युग, महामिलन का युग, सर्व प्राप्तियों का युग, असंभव से संभव करने का युग, विश्व कल्याण का युग और सहज वरदानों का युग। कितना सारे बाबा ने ता वो बताए। ऐसे युग में महान पाठधारी तुम आत्माएं हो। ऐसा महान नशा सदा रहता है। सारे विश्व, बड़े ध्यान से सुनना, बहुत नशे की पॉइंट है। सारे विश्व जिस बाप को एक सेकंड की झलक देखने की चात्रक है, उस बाप के सेकंड में अधिकारी बनने वाली हम श्रेष्ठ आत्माएं हैं। यह स्मृति में रहता है। यह स्मृति स्वतः ही समर्थ बनाती है। ऐसी समर्थ आत्माएं बने हो। समर्थ अर्थात व्यर्थ को समाप्त करने वाले। व्यर्थ है तो समर्थ नहीं। अगर मनसा में व्यर्थ संकल्प है तो समर्थ संकल्प ठहर नहीं सकते। व्यर्थ बार बार नीचे ले आता है। समर्थ संकल्प समर्थ बाप के मिलन का भी अनुभव कराता है। माया जीत भी बनाता, सफलता स्वरूप सेवाधारी भी बनाता। व्यर्थ संकल्प सदा उत्साह उमंग को समाप्त करता है। वह सदा क्यों क्या की उलझन में रहता है। तो बाबा व्यर्थ के भी और समर्थ के दोनों का कंट्रास्ट बता रहे हैं। इसलिए छोटी छोटी बातों में स्वयं से दिल शिकस्त रहता है। व्यर्थ संकल्प सदा सर्व प्राप्तियों के खजाने को अनुभव करने से वंचित कर देता है।
और व्यर्थ संकल्प वाले के मन की चाहना व मन की इच्छाएं बहुत ऊंची होती हैं। यह करूंगा, यह करूं, यह प्लान बहुत तेजी से बनाते हैं, अर्थात तीव्र गति से बनाते हैं, क्योंकि व्यर्थ संकल्पों की गति फास्ट होती है, इसलिए बहुत ऊंची ऊंची बातें सोचते हैं। लेकिन समर्थ ना होने के कारण प्लान और प्रैक्टिकल में महान अंतर हो जाता है, इसलिए दिल शिकस्त हो जाते हैं। समर्थ संकल्प वाले सदा जो सोचेंगे वह करेंगे। सोचना और करना दोनों समान होगा। सदा धैर्यवत गति से संकल्प और कर्म में सफल होंगे। व्यर्थ संकल्प तेज तूफान की तरह हलचल में लाता है। समर्थ संकल्प सदा बहार के समान हरा भरा बना देता है। कितना आज बाबा कंट्रास्ट दोनों का बता रहे हैं। व्यर्थ संकल्प एनर्जी अर्थात आत्मिक शक्ति और समय गंवाने के निमित्त बनता है। समर्थ संकल्प सदा आत्मिक शक्ति अर्थात एनर्जी जमा करता है, समय सफल करता है। व्यर्थ संकल्प रचना होते हुए भी व्यर्थ रचना आत्मा रचता को भी परेशान करती है। अर्थात मास्टर सर्वशक्तिवान समर्थ आत्मा की शान से परे कर देती है। समर्थ संकल्प से सदा श्रेष्ठ शान के स्मृति स्वरूप रहते हैं। इस अंतर को समझते भी हो, फिर भी कई बच्चे व्यर्थ संकल्पों की शिकायत अभी भी करते हैं। अब तक भी व्यर्थ संकल्प क्यों चलता, इसका कारण जो बाप दादा ने समर्थ संकल्पों का खजाना दिया है वह है ज्ञान की मुरली। मुरली का एक एक महावाक्य समर्थ खजाना है। इस समर्थ संकल्प के खजाने का महत्व कम होने के कारण समर्थ संकल्प धारण नहीं होता, तो व्यर्थ को चांस मिल जाता है। हर समय एक एक महावाक्य मनन करते रहें तो समर्थ बुद्धि में व्यर्थ आ नहीं सकता है। बाबा की मुरली का एक एक महावाक्य, उसका मनन, खाली बुद्धि रह जाती है, इसलिए खाली स्थान होने के कारण व्यर्थ आ जाता है। जब मार्जिन ही नहीं होगी तो व्यर्थ आ कैसे सकता। समर्थ संकल्पों से बुद्धि को बिजी रखने का साधन नहीं आना, अर्थात व्यर्थ संकल्पों का आवाहन करना। बिजी रखने के बिजनेसमैन बनो, दिन रात इन ज्ञान रत्नों के बिजनेसमैन बनो।
ना फुर्सत होगी, ना व्यर्थ संकल्पों को मार्जन होगी। तो विशेष बात, बुद्धि को समर्थ संकल्पों से सदा भरपूर रखो। उसका आधार है रोज की मुरली सुनना, समाना और स्वरूप बनना। ये तीन स्टेजेज हैं। सुनना बहुत अच्छा लगता है, सुनने के बिना रह नहीं सकते, ये भी स्टेज है। ऐसी स्टेज वाले सुनने के समय तक सुनने की इच्छा, सुनने का रस होने के कारण उस समय तक उसी रस की मौज में रहते हैं, सुनने में मस्त भी रहते हैं। बहुत अच्छा, ये खुशी से गीत भी गाते हैं। <laughs> लेकिन सुनना समाप्त हुआ तो रस भी समाप्त हो गया, क्योंकि समाया ही नहीं। समाने की शक्ति द्वारा बुद्धि को समर्थ संकल्पों से संपन्न नहीं किया तो व्यर्थ आता रहता। समाने वाले सदा भरपूर रहते, इसलिए व्यर्थ संकल्पों से किनारा रहता। लेकिन स्वरूप बनने वाले शक्तिशाली बन औरों को भी शक्तिशाली बनाते हैं, तो वह कमी रह जाएगी। व्यर्थ से तो बचते हैं, शुद्ध संकल्पों में रहते हैं, लेकिन शक्ति स्वरूप नहीं बन सकते। स्वरूप बनन बनने वाले सदा संपन्न, सदा समर्थ, सदा शक्तिशाली किरणों द्वारा औरों के भी व्यर्थ को समाप्त करने वाले होते हैं। तो अपने आप से पूछो कि मैं कौन हूं? सुनने वाले, समाने वाले व स्वरूप बनने वाले। शक्तिशाली आत्मा सेकंड में व्यर्थ को समर्थ में परिवर्तन कर देती। तो शक्तिशाली आत्माएं होना, तो व्यर्थ को परिवर्तन करो। अभी तक व्यर्थ में शक्ति और समय गवाते रहेंगे तो समर्थ कब बनेंगे? बहुत काल का समर्थ ही बहुत काल का संपन्न राज्य कर सकता है। समझा? अभी अपने समर्थ स्वरूप द्वारा औरों को समर्थ बनाने का समय है। सबके व्यर्थ को समाप्त करो। हिम्मत है ना? महाराष्ट्र वाले आए हैं तो हिम्मत भी महान है ना। जैसे महाराष्ट्र है वैसे ही महान हो ना। महान संकल्प करने वाले हो ना, कमजोर संकल्प वाले तो नहीं। संकल्प किया और हुआ, इसको कहते हैं महान संकल्प।
ऐसे महान आत्माएं हो ना। और पंजाब वाले क्या सोचते हैं? पंजाब के बहादुर हैं ना। माया की शक्ति वाले गवर्नमेंट को ललकार कर रहे हैं, ईश्वरीय शक्ति वाले माया को ललकार कर रहे हैं। माया को ललकार करने वाले हो ना, घबराने वाले तो नहीं हो ना। जैसे वह कहते हैं हमारा राज्य हो, आप भी माया को ललकार करते हो, गर्जना से कहते हो कि अब हमारा राज्य हो। ऐसे बहादुर हो ना। पंजाब वाले भी बहादुर हैं, महाराष्ट्र वाले महान हैं। और कर्नाटक वालों की विशेषता है महान भावना। भावना के कारण भावना का फल सहज मिलता रहता है। कर्नाटक वाले भावना द्वारा महान फल खाने वाले हैं, इसलिए सदा खुशी में नाचते रहते हैं। तो खुशी का फल खाने वाले खुश नसीब आत्माएं हो। तो वह महान संकल्पधारी और पंजाब महान ललकार करने वाले महान राज्य अधिकारी। तो महान फल खाने वाले तीनों ही महान हो गए ना। महाराष्ट्र अर्थात सब में महान, हर संकल्प महान, स्वरूप भी महान, कर्म भी महान, सेवा भी महान। वाह, क्या वरदान मिल गए महाराष्ट्र वालों को। तो आज महान की तीन नदियां मिली हैं, महान नदियां मिल गई ना। महान नदियों का महासागर से मिलन है, इसलिए मिलन महफिल में आए हैं। आज महफिल भी मनानी है ना। अच्छा, ऐसे सदा समर्थ, सदा हर महावाक्य के स्वरूप बनने वाले, बहुत काल के समर्थ, आत्माओं को समर्थ बनाने वाले बाप दादा का सर्व समर्थियों संपन्न याद प्यार और नमस्ते। अच्छा, तो बाबा ने आज कितना सुंदर मुरली मुरली मुरली, बस मुरली के खजाने से सदा बुद्धि में टपकता रहे, जिससे व्यर्थ से सदा के लिए बच जाए। ओम शांति।
ये एक प्रेरणादायक वीडियो है, जरूर देखें, कोई भी मिस न करे।